POCO X2 डिवाइस की उजस काफी जड़ा लखी होने वाले हैं क्योंकि भाई यहाँ पे आप देख सकते हूँ POCO X2 का finally stable update आ चुका है 13.0.1 लेकिन यह update चाइना का है ना के इंडिया का है क्योंकि इंडिया का 13 का schedule आया जिसमें 1st batch में रखा गया Mi 11X, Mi 11X Pro और Redmi Note 10 Pro Pro Max को उनका कोई भी खोज खवर नहीं है कोई भी टेस्टिंग अभी तक स्टार्ट नहीं हो है कोई इंफ्रमेशन निकल के सामने नहीं आया है लेकिन जो चाइना के devices है उनको भाई काफी क्यूक अपडेट मिल रहा है और यहां पर आप दिस्क तो यहां पर मैं 13 का official update यूज कर रहा हूं यह बात अलाई है कि यह Poco X2 चाइना में K30 के नाम से था तब K30 का update है लेकिन इसका update और बन गया है तो बस भाई इसका है जो Google क करने है और इंडिया में update प्रवाइट करना है यानि भाई Poco X2 को काफी जल्दी update मिलने वाला है क्योंकि चाइना में update मिलना सुलू हो चुका है और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने हैं कि 13 के stable update के अंदर हमें क्या कुछ यहां पे नया देखनी को मिलता है और सभ प्रवाइट का इंटरेस्टिंग अपडेट आपको मैं regular प्रवाइट कर सको प्रवाइट के आप लिडियोंगे चांप में आपको श्योंडियो सकते हैं असानी से काम करते हैं जो कि मुझे काफी पसंद आया जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो वापस हम आप अपने सेटिंग के और आते हैं तो माई डिवाइस में आपको देखने को मिलता है 13 का कलरफुल लोगो क्योंकि जो ब्लू कलर का लोगो है ना वो तो सिर्फिर आपको है जो बीटा वाले रोम में देखने को मिलता है और वेस्टिवल में कलर देखने को मिलता है जो कि 13.0.1 है और यहाँ पे आल एस्पेक्स के बात करें ना तो यहाँ पे आपको Android 12 देखने को मिलता है जो कि I think Android 10 पर आया था 11 मिला और 12 मिल गया भाई यहाँ पे सारे अपडेट इसको है जो मिल चुके इसके सेडियूल के हिसाब से यह चीज मुझे काफी अच्छी लगी है साथ यहाँ पे आपको टू मंट का सिक्योर्टी पैच देखनी को मिलता है और प्रिफ का ओफिसल अला ही करनल देखनी को मिलता है रैम जितना भी आपको एक्टेंसर में मिलेगा चाहिए वह 1GB हो 2GB हो 3GB वह आपको यहाँ पे दिखाई देगा जैसे के आप देख पारे हो 6 प्लस 2GB तो यह आपको यहाँ पर देखनी को मिल जाएगा है जो कि fully working है कोई दिकत नहीं आती लेकिन एक और सबसे बड़ी बात यहाँ पर बाइडिफोल्ट यह 120 पर सेट रहता है जबकि बागी चितने भी डिवाइस से जाते ना उनके सबसे मीनुम सेट रहता है हमें on करके सेट अप करके 120 पर जाना परता है बट जब मैंने बगेरा आप चेंज कर सकते हो रिसेंट का जो होडिजेंटल एंड वर्टिकल है उसका भी आप वेनिफीट यहाँ पर ले पाओगे और यहाँ पर आप देख से तो यहाँ पर 3.9 GB फ्री हमारे 6 GB में से तो अभी फिलाल है कुछ टाइम बाद और ज्यादा बेटर हो जाए ह साउंड के प्रोफाइल में ज़्यादा कुछ आपको नहीं मिलता करें फिली सिमिलर वही सारी चीज आपको देखने को मिलती है लेकिन वाल पेपर एंड प्रस्नलाइजेशन देखने को मिलता है जो कि इंडिया में अभी तक आया नहीं और पता नहीं आएगा भी या नहीं नीचे आते हैं तो AI आप देख सकते हो इसकी इन टाइमिंग प्रोपर काम करता है तो आप इसका यू ले पाओगे ऐस्पेसल फिचर में आपको यहां पर मिलता है प्रैवेसी प्रोटेक्शन लैब जो कि यह काफी टाइम से आ रहा है जब से एंडुराय डिलेवें और टे ग्रू हो चुका है और यहां पर आप देखनी को मेरा है जो कि पहले नहीं था जिस पर आप फिंगर रखके कहीं पर अपने फ्लॉटिंग विंडो को मूफ कर सकते हो असानी से इसके इनिमेशन में भी इंप्रूमेंट किया गया है बाकि आप गेम टर्वो को कहीं पर भी ऐ यहां से लुक आ चुका है यहां पर प्लस का साइन देखनी को मिलता है बट फीचर्स तो करीक्री सिमिलर ही है और भाई मच्छर ने तो तवाही मचा रखी है बाकि हम आते हैं अपने CPU ठोटल जहां पर मैंने गेम टर्वो को डाल रखा है तो यहां पर CPU ठोटल को अगर मैं आने वाला है टेस्टिंग वाला तो चलिए प्ले कर लेते हैं तो आपने सुना कि यह काम कर रहा है अच्छे तरह की से कोई दिक्कत नहीं आता और यहां पर पर्फॉर्मेंस और बालेंस भी है जो इंप्रूब कर सकते हो ताकि आपका गेमिंग वगरा का एक्स्पेंस वह देखने को मिलता है तो यह भी फुली आपको निव लुक देखने को मिल जाता है गेम डरू का जो कि वायस चेंजर के साथ आता है तो यह भी प्लस पॉइंट देखने को मिलता है यहां पर जो फाइल में बाइड डिफॉल्ट मिलता है यह तो इंडिया में नहीं आने व मिलता है battery जिसके अंदर performance का option आ चुका है जिसे आप performance boost कर सकते हो लेकिन हाँ battery वा सा drain जादा करता है यहाँ पर automated task manager मिलता है जो कि अभी old EY के साथ ही है नया नहीं आया temperature आपको number में दिखाई देता है name के साथ नहीं दिखाई देता बाकि यहाँ पर यह animations भगे रहा तो भाई पहले से मिलते हुए आ रहे हैं अब आते हैं camera के उपर तो camera भी काफी कुछ improve किया गया है जैसे कर हम more पर आते हैं documents पर आते हैं तो documents का protection का एक option आच चुका है जिसके बजह से आप watermark लगा सकते हैं अपने photos के उपर click करते हुए time ताकि वह photo या documents काहीं पर share हो ना तो उसके उपर आपका copyright लगा हो रहा है और same यहाँ पर password type photo बगड़ा है ना उसके उपर भी आप copyright बगड़ा है जो लगा सकते हो इस shield के icon पर click करने के पाथ साथ यसाथ अगर हम यहाँ पर आते हैं अपने जो block के option पर तो देखते हैं कि यहाँ पर कुछ हमें नया मिला या नहीं तो आप देखते हैं यहाँ पर कुछ नये option देखने को मैंने जो कि I think हमें देखने को नही थो moyen है Indian users के लिए तो यहां पर यह नए block option है जो कि उम्मीद करते हैं कि साइध हमें इंडिया में भी देखने को मिले उसके बार अगर हम 999 पर जाते हैं setting पर in करते हैं तो आपको यहां पर setting दिखाए देता है जो कि preserved setting का है जो कि मैंने आपको यह पहले भी बताया कैसे काम करता है तो इन setting को अगर आप on कर देते हैं और कोई भी customization करते हैं अपने phone के अंदर photo के अंदर तो वो setting permanent save रहता है जब तक आप उसे change ना करो जैसे कि मैंने AI को on किया वापस में on करता हूँ तो यह setting आपके काफी काम आने वाला है इसके बाए अगर हम gallery के अंदर आते हैं तो gallery के अंदर भी कुछ improvement किया गया है जैसे हम gallery के अंदर आते हैं किसी भी photo को pick करते हैं more पे जाते हैं तो यहाँ पे protective watermark देखने को मिलता है जो कि same हमें camera के अंदर देखने को मिला था यहाँ पर यह कुछ चीज़ आप type कर सकते हो और photo को apply कर सकते हो watermark के रूप में जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो तो यह भी copyright का का काम करता है जो कि मुझे काफी सही लगा और यहाँ पर तीन नए layout आपको देखने को मिलते है जो कि cleaner की रूप में काम करने वाले है photo को delete करोगे तो आप register अगरा कर सकते हो तो यह भी improvement आता है बाकी all in camera का तो आपको पता ही है और बाकी यहाँ पर more पर type करे तो आप देखते तो यह जो area है ना यह जो option के यह पहले हमें थोए small देखने को मिलते से थोए large अब हो चुके क्योंकि इनके test के बीच का जो space है वो थोड़ा सा बढ़ा दिया गया है तो यह भी आपको थोड़ा सा बतलाओ देखने को मिलेगा अगर हम control center के बात करें तो अभी तक new नहीं आया है old वाला ही है लेकिन उमीद करते कि new आ जाएगा और यह Android 12 को उपर है तो आप new वाला control center भी activate कर पाऊगे बस AP के install करना है और उसके बारे में मैंने आपको पहले भी बताया था कि वो कैसे काम करता है साथ साथ जो volume slide के अंदर पहले हमें थ्वा सा stutter और lag देखनी को मिलता था वो थ्वा सा improve हो चुका है जैसे कि मैं slide करूँ हो तो क्यों कि आ जाता है और कोई भी lag वगएर यहां पर यहां पर फिल नहीं होता और इस बार का जो boot animation है उसे भी change किया गया है तो चले मैं आपको boot animation भी है जो यहां पर सोग कर देता हूँ और आप यहां पर देखो यह जो हमारा boot menu है वह भी change कर देगा है पहले हमें old look देखनी को मिलता था यह अब नया आ चुका है और background transparent काफी beautiful लग रहा है तो transparent के ऊपर भी थोड़ा काम किया गया है यहां पर आप देखें तो Redmi का logo आ रहा है यहां कि यह चाइना में Redmi K30 है और इंडिया में Poco X2 है तो जब यह इंडिया में आएगा तो आपको Redmi के जगह Poco देखनी को मिलने वाला है ना कि Redmi देखनी को मिलने वाला है और यहां पर आप देखें तो boot animation के साथ आपको sound भी सुन जाएगा जो कि देखें काफी अच्छा लगा और वहीं पर इसके fast boot logo की बात करें ना तो पहले हमें MI Bunny देखनी को मिलता था उसके बाद fast boot का test तब Bunny को यहां पर gap कर दिया गया है और आपको direct है जो टेखनी को मिलता है test जो कि fast boot लिखा हुआ है जो कि side आपको इस वीडियो म या कुछ निकल के आता है तब ही यह first update है तो अभी मैंने चेक नहीं किया है थो लॉंग यूज के बाद यह भाई थोड़ा हो जाता है और थोड़ा better results देता है तो थोड़ा सब वेट करते हैं और मैं आपको long time का भी वीडियो प्रवाइड करने के कोसिस करूंगा या वीड यहां पर secure mode आपको technique को मिलता है जिसे आप on कर दोगे तो आप कोई भी apk को अपने file manager से download नहीं कर पाऊगे या नि install नहीं कर पाऊगे वो permission लेता है जिसे आपके security थो और better हो जाती है तो जैसे कि मैं यहां पर type करूं installation पर तो आप तो यहां पर check कर रहा है file को कि file सही है या नहीं और यह भी check करता है कि यह file इनके store में available है या नहीं अगर है तो recommended करेंगा कि आप इसके store से download करें अलग से download नहीं करें और यह already downloaded रहेगा तो आपको download का option भी दे देगा तो आप देशने तो यहां पर secure का line देखनी को मिलता है तो security के ऊपर थोड़ा ब custom room review के लिए उसे आपने subscribe नहीं किया तो कर लेना क्योंकि वहां पर मैं regular है जो custom room के update प्रवाइट करता रहता हूं और यहां पर official और बागे दर चीजे में आपके लिए लेके आता हूं तो मिलते है निक्ट वीडियो में बाबाई झाल